चिड़िया चिड़िया प्लीज दरवाजा खोलो, बाहर बहुत तेज बारिश हो रही है और मेरे घोंसले में पानी भर गया है, तो प्लीज तुम मुझे बारिश रुकने तक अपने घर में थोड़ी जगह दे दो। नहीं कालू भैया, आप जाओ यहाँ से, मैं तुम्हारी मदद नहीं करूँगी। जब मैंने आपसे मदद मांगी थी तो आपने भी मेरी मदद नहीं की थी, अब मैं भी आपकी मदद नहीं करूँगी। अगर जंगल में बरसात शुरू हो गई तो मैं क्या करूँगी? मेरे पास तो पक्का घोंसला भी नहीं है और मैं तो अंडे भी देने वाली हूँ, मैं कभी भी अंडे दे सकती हूँ। अब मैं कैसे अपना घर बनाऊंगी? मैं कौवे के पास जाती हूँ और उससे कहती हूँ कि वो घर बनाने में मेरी मदद करे। ये सोचते हुए चिड़िया कौवे के पास आती है और उसके पास आकर कहती है, कौवे भैया मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूँ।
बताओ बताओ चिड़िया, क्या कहना है तुम्हें मुझसे?
वो कौवे भैया, आपको तो पता ही है कि मैं अंडे देने वाली हूँ और मैं कभी भी अंडे दे सकती हूँ। मेरी सेहत ठीक नहीं थी जिस वजह से मैंने अपने घोंसले की मरम्मत नहीं कर पाई है और बारिश का मौसम भी शुरू होने वाला है, तो आप घर बनवाने में मेरी मदद कर दो।
चिड़िया, ये बोलने से पहले तुमने एक बार भी नहीं सोचा कि मैं खुद टूटे फूटे घोंसले में बैठा हूँ। अगर मुझे घोंसले की मरम्मत करनी होती तो मैं अपने की नहीं कर लेता। तुम खुद सोचो, मेरी तबीयत ठीक नहीं है इसलिए मैं नहीं कर सकता। तुम किसी और से जाकर मदद मांगो।
ये सुनकर तो चिड़िया बेचारी उदास मन से अपने घोंसले में आ जाती है और कहती है, मैं तो ऐसी उस कौवे के पास चली गई, मुझे उसके पास नहीं जाना चाहिए था। मुझे पहले ही सोच लेना चाहिए था कि वो तो पहले ही बहुत कायल है, वो अपने लिए भोजन तो ढूंढ कर नहीं लाता, तो वो मेरी मदद क्या करेगा। अब मैं कैसे अपना घर बनाऊंगी? हाँ, मुझे अपने आप में ही हिम्मत पैदा करनी होगी, तभी मैं अपने बच्चों को बारिश से बचा पाऊंगी। ये कहकर ranochidiya खुद में हिम्मत पैदा करती है और अपना घर बनाने की तैयारियां करती है। काफी देर मेहनत करने के बाद उसका घर बनकर तैयार हो जाता है, लेकिन वो बहुत थक चुकी थी और अब उसकी सेहत भी बहुत ज्यादा खराब हो रही थी। उसे लग रहा था कि शायद अब उसके अंडे होने ही वाले हैं। वो अपने घर को देखकर भी बहुत खुश थी। फिर रात को चिड़िया अपने घोंसले में सुरक्षित होकर सो जाती है। अगले दिन वो दो अंडे भी दे देती है। मेरे प्यारे बच्चों, मुझे आपका बहुत इंतजार है कि कब आप अंडों से बाहर आओगे। अब मुझे भोजन और इकट्ठा कर लेना चाहिए ताकि बारिश के मौसम में मुझे कोई भी परेशानी नहीं होगी। मैं ऐसा करती हूँ, कौवे को भी अपने साथ ले जाती हूँ, वो भी अपने लिए भोजन जमा कर लेगा, क्योंकि अगर बरसात का मौसम शुरू हो गया तो वो मुझे ही तंग करेगा और खुद से तो वो भोजन ढूंढने जाएगा नहीं।
ये कहकर चिड़िया कौवे की तरफ आती है और उसे उठाती है। कौवे भैया उठ जाओ, आप अभी तक सोए हुए हो।
चिड़िया तुम फिर आ गई, मैंने तुम्हें कितनी बार मना किया है कि अगर मैं सोया हुआ करूं तो मेरे पास मत आया करो, मुझे तंग क्यों करती हो तुम? तुम बहुत ढीठ हो, मेरी बात समझ में नहीं आती है तुम्हारे।
वो कौवे भैया, मैं भोजन लेने जा रही थी तो मैंने सोचा कि तुम्हें भी साथ लेकर चलूं, तुम भी अपने लिए भोजन की खोज कर लोगे, फिर बरसात के मौसम में वो भोजन तुम्हारे काम आएगा।
चिड़िया तुम जाओ और अपना बंदोबस्त करो, मेरी मत सोचो, मैं अपने लिए कर लूंगा। तुम जब देखो तब मुंह उठाकर चली आती हो मेरी तरफ।
कालू देखो, तुम मेरे पड़ोसी हो, बस मैं इसलिए तुम्हारे पास आ जाती हूँ, अगर तुम्हें नहीं जाना तो मत जाओ, मैं तो जा रही हूँ।
हाँ हाँ ठीक है, तुम जाओ और मुझे आराम कर लेने दो।
फिर चिड़िया सारा दिन जंगल में घूम घूम कर भोजन इकट्ठा कर लेती है। रात भी हो जाती है। चिड़िया जब अपने घर में बैठी हुई थी तब वो कहती है, चलो अब मेरे पास भोजन भी इकट्ठा हो गया है, अब मुझे किसी चीज की कोई कमी नहीं है। अब तो मेरे बरसात के दिन भी अच्छे गुजरेंगे। अगर मेरे बच्चे अंडों से बाहर आ जाएंगे तो वो भी अच्छे से रह लेंगे। फिर ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और चिड़िया के अंडों से बच्चे भी निकल आते हैं और फिर बरसात का मौसम भी शुरू हो जाता है। चिड़िया तो अपने बच्चों के साथ अपने घर में सुरक्षित बैठी थी, लेकिन वहीं दूसरी तरफ कौवे का घोंसला तो पूरा का पूरा पानी से भर जाता है। तब वो कहता है,
हे भगवान, ये क्या हो गया? मेरा घोंसला तो सारा का सारा बारिश के पानी से भर गया। अब मैं क्या करूं और कहाँ जाऊं? हाँ, चिड़िया मेरी जरूर मदद करेगी, क्योंकि वैसे तो मुझे अपना पड़ोसी पड़ोसी कहती है, तो क्या मुसीबत में वो अपने पड़ोसी की मदद नहीं करेगी?
ये कहकर कालू कौवा चिड़िया के घर की तरफ आ जाता है और वहां आकर कहता है,
चिड़िया चिड़िया मेरी प्यारी दोस्त, जरा दरवाजा तो खोलना, मैं बहुत मुसीबत में हूँ।
अरे कालू, क्या हुआ है, पहले मुझे बताओ तो सही।
चिड़िया चिड़िया तुम तो मेरी बहुत अच्छी पड़ोसन हो। चिड़िया वो क्या है ना, मेरे घोंसले में पानी भर गया है, तो आज रात के लिए आप मुझे अपने घर में रख लो, मैं सुबह होते ही चला जाऊंगा।
वो चिड़िया तो बहुत दयालु थी, इसलिए वो कालू कौवे के ऊपर तरस खाती है और उसे अपने घर के अंदर बुला लेती है। तब कौवा कहता है,
चिड़िया तुमने घर तो बड़ा सुंदर बनाया है और तुम्हारे दोनों बच्चे भी बड़े प्यारे हैं। चिड़िया मुझे बहुत भूख लगी है, अगर तुम मुझे कुछ खाने को दे दो तो तुम्हारा बड़ा एहसान होगा मुझ गरीब पर।
फिर चिड़िया कौवे को भोजन देती है और कौवा भोजन खाकर मजे की नींद सो जाता है। उसे तो चिड़िया के घोंसले में बहुत अच्छा लग रहा था, इसलिए वो तो सो जाता है और चिड़िया भी अपने बच्चों के साथ सो जाती है। फिर सुबह हो जाती है, तब चिड़िया और उसके दोनों बच्चे उठ जाते हैं। तब चिड़िया कौवे को उठाती है।
उठो कालू भैया उठो, देखो सुबह हो गई है, अब तुम यहाँ से चले जाओ।
हाँ हाँ चिड़िया, बस मैं अभी चला जाऊंगा। वो क्या है ना, मैं बारिश में भीगा था ना, बस इसलिए मुझे थोड़ी ठंड लग रही है। जैसे ही मेरी तबीयत थोड़ी ठीक हो जाएगी तो मैं खुद चला जाऊंगा।
अच्छा तो ठीक है कालू भैया, आप चले जाना। वैसे मेरी बात सुनो, मैं अभी किसी काम से बाहर जा रही हूँ, तो तुम मेरे बच्चों का ध्यान रखना।
हाँ हाँ चिड़िया, मैं रख लूंगा, तुम बेफिक्र होकर जाओ।
फिर चिड़िया वहाँ से चली जाती है और कालू कौवा तो चिड़िया का जमा किया हुआ सारा भोजन खाकर सो जाता है और चिड़िया के बच्चे भूख से रो रहे थे तो कालू कौवा उन्हें डांट कर चुप कराता है।
चलो चलो चुप करके सो जाओ, नहीं तो तुम दोनों को चील के हवाले कर दूंगा।
चिड़िया के बच्चे तो डर जाते हैं और वो चुपचाप बैठ जाते हैं। थोड़ी देर बाद वहाँ चिड़िया भी आ जाती है तो वो देखती है कि कालू कौवा अब तक सोया हुआ था और उसका भोजन भी वो सारा खा गया था। ये सब देखकर चिड़िया उसकी सारी चालाकी समझ जाती है कि वो उसे बेवकूफ बना रहा है। उठो कौवे भैया उठो, मैं बहुत सारा अनाज लेकर आई हूँ और वो मुझसे उठ नहीं रहा है, इसलिए मैंने बाहर रख दिया है। आप जल्दी से जाकर जरा उन्हें उठाकर अंदर तो ले आओ। फिर कालू कौवा अनाज का सुनकर तुरंत बाहर चला जाता है। तब चिड़िया जल्दी से अपने घर का दरवाजा बंद कर लेती है तो कौवा उससे कहता है,
चिड़िया देख लो, ये तुमने अपने पड़ोसी के साथ अच्छा नहीं किया।
कौवे भैया, मैंने तुम्हारे साथ जो कुछ भी किया है ठीक ही किया है। वैसे भी मैंने कुछ गलत नहीं किया है, तुम्हारे साथ जो करना था बस वही किया है। फिर इस तरह वो कालू कौवा बाहर तेज बारिश में भीगता रहता है और उसे अपनी गलती की सजा मिल जाती है।
मम्मा मम्मा आपको पता है मुझे ये बकरी एक जादुई पेड़ ने दी है। ये एक जादुई बकरी है। मम्मा हम इस बकरी से जो मांगेंगे ये हमें वो देगी।
हाँ माँ जी, मैं एक जादुई बकरी हूँ और तुम मुझसे जो मांगोगी मैं तुम्हें वो दूंगी।
फिर वो जादुई बकरी उन्हें मीठे मीठे टोकरी भरकर फल देती है।
कुकू बेटा, अब आप बड़े हो गए हो तो अब आपको अपने पापा के साथ काम पर जाना चाहिए।
नहीं रानू, अभी मैं हूँ तो अभी मैं अपने बेटे को कमा कर खिला सकता हूँ।
मम्मा, मैं तो पापा से रोज कहता हूँ मगर पापा मानते ही नहीं। कुकू, आपके पापा ने तो आपको बिगाड़ रखा है।
मुझे अपने बेटे पर पूरा विश्वास है, मेरा बेटा कभी नहीं बिगड़ेगा। वो बड़ा होकर एक सच्चा और अच्छा पक्षी बनेगा।
फिर आकाश चिड़ा अपनी कुल्हाड़ी उठाता है और अपने काम के लिए चला जाता है। वो तेज ऊंचाई से उड़ रहा था कि तभी उसकी नजर नीचे जमीन पर रखे एक मटके पर पड़ती है। जब वो नीचे आकर देखता है तो उस मटके में सोने के सिक्के भरे हुए थे।
इतना सारा खजाना, लगता है ऊपर वाले को मेरा कोई काम पसंद आया है, इसीलिए मुझे ये इतना सारा खजाना मिला है। मेरी तो किस्मत ही खुल गई।
फिर वो आकाश चिड़ा वो खजाने का मटका लेकर अपने घर आने लगता है। वो तेजी से उड़कर अपने घर आ रहा था, तभी अचानक से किसी शिकारी का तीर उसके लगता है और वो नीचे गिरकर मर जाता है। उसके खजाने का मटका झाड़ियों में गिर जाता है। शाम को मिट्टू तोता जब वहां से गुजरता है तो वो आकाश चिड़ा को मरा हुआ देखकर उसके पास आता है।
ये तो बहुत बुरा हुआ, किसी जालिम शिकारी ने इस आकाश चिड़े को मार दिया है। मुझे जल्दी से जाकर इसके घर बताना होगा।
मम्मा चिड़िया और कुकू दोनों अपने घोंसले में बैठे पापा चिड़िया के आने का इंतजार कर रहे थे। जब मिट्टू उनके घर आता है और कहता है,
चिड़िया और कुकू तुम दोनों बेटे जिसका इंतजार कर रहे हो वो अब घर पर नहीं आएगा।
मिट्टू तोते, ये तुम क्या कह रहे हो?
चिड़िया, वो पहाड़ों की तरफ खून में लथपथ पड़ा है, उसे एक शिकारी ने जान से मार दिया है और उसकी सांसें भी रुकी हुई थी जब मैंने उसे देखा था।
ये सुनकर तो मम्मा चिड़िया और उसका बेटा दोनों ही रोने लग जाते हैं।
मम्मा, मम्मा मेरे पापा, मैं कैसे रहूंगा अपने पापा के बिना? किसी जालिम शिकारी ने मेरे पापा को मार दिया। मम्मा मेरे पापा।
ये जालिम शिकारी पता नहीं क्यों हमारे दुश्मन हैं, ये हमारे हंसते वसते परिवार को क्यों बिगाड़ देते हैं। दो चार दिनों के बाद वो दोनों माँ बेटे खुद को थोड़ा बहुत संभालते हैं। कुकू मेरे बेटे, अब तुम उठो और अपने आप को हिम्मत दो। अब तुम्हारे पापा कभी वापस नहीं आएंगे। कुकू बेटे, तुम्हारे पापा तुम्हें एक अच्छा और सच्चा पक्षी बनाना चाहते थे।
मम्मा आप चिंता ना करो, पापा ने मुझसे जो कहा है मैं सब करूंगा और अपने पापा की हर बात को हमेशा याद रखूंगा। मैं अपनी मम्मा को खुश रखूंगा। मम्मा मैं जा रहा हूँ, आज से मैं काम करूंगा।
जाओ मेरे बेटे, ऊपर वाला आपकी रक्षा करेगा। फिर छोटा कुकू अपने घर से निकल जाता है। वो कबूतर के पास जाता है। तब कबूतर उससे कहता है,
हाँ कुकू बेटे, अगर आप कहो तो मैं आपकी मदद तो कर सकता हूँ, लेकिन मेरे पास कोई काम नहीं है। नहीं कबूतर अंकल, मुझे मदद की जरूरत नहीं है, मैं तो काम ढूंढ रहा हूँ।
फिर वो कुकू सारा दिन इधर से उधर फिरता है और हर जगह काम मांगता है, लेकिन उसे कहीं भी कोई भी काम नहीं मिलता। शाम को वो थक कर घर आ जाता है, जहां उसकी मम्मा उससे कहती है, चिंता ना करो मेरे बेटे, आपको जल्दी ही कोई ना कोई काम मिल जाएगा।
मम्मा, अब मुझे समझ आ रहा है, पापा तो बड़ी मुश्किलों से कमा कर लाते होंगे। मम्मा, बाहर की दुनिया तो बहुत बुरी है, कोई भी किसी से सीधे मुंह बात नहीं करता, सब अपना ही अपना सोचते हैं।
कुकू बेटा, जब आपके पापा थे तब हमें बाहर की कोई चिंता नहीं थी।
फिर दूसरे दिन कुकू अपनी मम्मा से कहता है, मम्मा, पापा वाली कुल्हाड़ी कहाँ है? मैं आज से पापा वाला ही काम करूँगा और मैं भी लकड़हारा ही बनूंगा।
नहीं कुकू बेटे, इसी काम में तो आपके पापा की जान गई थी, मैं आपको खोना नहीं चाहती, आप इस काम को मत करो।
नहीं मम्मा, ऐसा कुछ भी नहीं है, जो भाग्य में होता है वही होता है। मम्मा, आप खुशी से मुझे कुल्हाड़ी दो।
फिर कुकू किसी तरह अपनी मम्मा को मना लेता है। मेरे बेटे की अगर यही इच्छा है तो जाओ मेरे बेटे, मैं आपको नहीं रोकूंगी।
मैं अपने पापा की तरह ईमानदारी और मेहनत से काम करूंगा।
ये लो कुकू बेटा, इस पोटली में एक लड्डू है, जब तुम्हें भूख लगे तो खा लेना और इस बोतल में थोड़ा पानी है, जब तुम्हें प्यास लगे तो पी लेना।
फिर कुकू कुल्हाड़ी लेकर अपने घर से निकल जाता है। कुकू ये नहीं जानता था कि लकड़ी काटना भी कोई आसान काम नहीं है, लेकिन वो फिर भी जाता है और वो घने जंगल की तरफ जाता है, लेकिन फिर भी उसे कहीं भी कोई सूखा पेड़ नजर नहीं आता। तब वो थक हार कर एक जगह बैठ जाता है। मुझे उड़ते उड़ते भूख लगाई है, मैं अपना लड्डू खा लेता हूँ। फिर कुकू अपनी पोटली से वो लड्डू निकालता है। वो उसे खाने वाला था कि तभी अपने घोंसले में बैठी एक बूढ़ी चिड़िया उसे आवाज देती है,
छोटे पक्षी, मैं बहुत भूखी हूँ, मुझे खाने के लिए कुछ दे दो, मैं उड़ नहीं सकती, प्लीज मुझे कुछ खाने को दे दो।
फिर कुकू उस बूढ़ी चिड़िया के पास आता है। माँ जी, मेरे पास ये एक लड्डू है, आप इसे खा लो।
जीते रहो बेटा और हमेशा खुश रहो।
फिर कुकू वहाँ से फिर से उड़ता है। जब उसे प्यास लगती है तो वो फिर एक जगह बैठ जाता है। शाम होने में अभी थोड़ा समय बाकी है, मैं ये पानी पी लेता हूँ, इससे मुझे थोड़ी शक्ति मिलेगी। छोटे पक्षी, मैं बहुत प्यासा हूँ, मुझे पानी दे दो। मैं कब से पानी ढूंढ रहा हूँ, लेकिन मुझे कहीं भी पानी नहीं मिल रहा। आप मुझे पानी पिला दो। पेड़ की ये बात सुनकर तो कुकू सोच में पड़ जाता है। शायद वो लड्डू और ये पानी मेरा नहीं है, जो हमारा नहीं होता वो हमें कभी नहीं मिल सकता। फिर कुकू अपनी बोतल का सारा पानी उस पेड़ की जड़ों में डाल देता है।
मुझे एक नई जिंदगी मिल गई बेटे, आपकी ये कुल्हाड़ी बता रही है कि आप एक लकड़हारे हो।
मैं सूखी लकड़ियाँ ढूंढ रहा हूँ। मेरे पापा अब इस दुनिया में नहीं रहे। मुझे अपनी मम्मा के लिए ये सब करना ही होगा।
बेटे, तुमने मेरी मदद की है, इसलिए मैं भी तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ।
ये कहकर वो पेड़ उस कुक्कू को एक जादुई बकरी देता है और उससे कहता है,
ये लो बेटे, ये एक जादुई बकरी है और इस बकरी से तुम जो मांगोगे ये तुम्हें वो देगी और तुम्हारी हर इच्छा को पूरा करेगी। तुम इसे अपने घर ले जाओ।
फिर कुक्कू वो बकरी लेकर अपने घर आता है और अपनी मम्मा को सारी बात बताता है।
मम्मा, मम्मा, आपको पता है मुझे ये बकरी एक जादुई पेड़ ने दी है। ये एक जादुई बकरी है। मम्मा, हम इस बकरी से जो मांगेंगे ये हमें वो देगी।
हाँ माँ जी, मैं एक जादुई बकरी हूँ और तुम मुझसे जो मांगोगी मैं तुम्हें वो दूंगी। हाँ कुक्कू बेटे, तुम एकदम सच कहते हो, ये बकरी तो जादुई है। जादुई बकरी, आप हमें मीठे मीठे खाने के लिए फल दो। फिर उसके बाद वो जादुई बकरी उन्हें टोकरी भरकर मीठे मीठे फल देती है। ये देखकर तो वो दोनों खुश हो जाते हैं। इस तरह वो दोनों माँ बेटे अपनी उस जादुई बकरी के साथ खुशी खुशी रहने लगते हैं।
कितनी शाम हो गई, लेकिन अभी तक हमारी मम्मा घर क्यों नहीं आई? हमें कितनी भूख लगी है, कब आएंगी मम्मा? रानू आंटी, तोते अंकल, आप दोनों आ गए, लेकिन हमारी मम्मा क्यों नहीं आई? कहाँ है हमारी मम्मा? वो आप ही के साथ तो गई थी, बताओ ना।
रानू, अब हमें इन छोटे बच्चों को बता देना चाहिए कि इनकी मम्मा अब वहाँ चली गई है जहाँ से अब वो कभी वापस नहीं आएगी और अब ये अकेले ही रहेंगे।
तोते भैया, हम इन छोटे बच्चों को ये कैसे बता दें कि इनकी माँ को तो एक शिकारी चील ने खा लिया है। अगर ये बच्चे ये सब सुनेंगे तो ये तो मर जाएंगे।
रानू, अभी ये बच्चे उड़ भी नहीं सकते हैं तो बचेंगे तो ये ऐसे ही नहीं, क्योंकि ये उड़ना जानते नहीं है तो भोजन कैसे लाएंगे और क्या खाएंगे। इतनी बड़ी जिम्मेदारी कोई ले भी नहीं सकता है। रानू, अब मैं तो अपने घर जा रहा हूँ, मेरी पत्नी मेरा इंतजार कर रही होगी और मैं तो कहता हूँ कि तुम भी अपने घर जाओ, रात होने वाली है, तुम्हारा बेटा भी घोंसले में अकेला होगा और इन्हें अकेला छोड़ दो, तुम जाओ यहाँ से।
ये कहते हुए तोता वहाँ से चला जाता है। तब चिड़िया उन बच्चों से कहती है,
चुप कर जाओ बच्चों, अब तुम्हारी मम्मा कभी वापस नहीं आएगी। अब तो वो तभी वापस आएगी जब तुम बड़े हो जाओगे, इसलिए अभी तुम्हें मम्मा के बिना ही रहना होगा। लेकिन आंटी, मेरी मम्मा तो कहती थी कि वो मुझे छोड़कर कभी नहीं जाएंगी, तो फिर वो हमें छोड़कर क्यों चली गईं? आंटी, अभी तो हमें अच्छे से उड़ना भी नहीं आता।
मैं क्या करूं, सब पक्षी अपने अपने घर चले गए हैं। मेरा बेटा भी घर पर मेरी राह देख रहा होगा। बच्चों, अब मुझे अपने घर जाना होगा क्योंकि मेरा एक बेटा है, वो तुम्हारे जैसा है, वो मेरी घर पर राह देख रहा होगा। लेकिन आंटी, हमें तो अकेले में बहुत डर लगेगा।
फिर ranochidiya ना चाहते हुए भी अपने घर चली जाती है। जब वो घर आती है तो उसका बेटा उससे कहता है,
मम्मा आज आपने घर आने में इतनी देर कर दी। मम्मा आपको पता है मुझे तो अकेले यहाँ बहुत डर लग रहा था।
बेटा, आज घर आने में इसलिए देर हो गई कि वो जो हमारे पड़ोस की पिंकी चिड़िया है उसे एक शिकारी चील ने खा लिया था।
पर मम्मा उनके तो छोटे-छोटे मेरे जैसे बच्चे हैं ना।
हाँ बेटा, मैं उन्हीं के पास से आई हूँ, उन्हें ही चुप करा रही थी। वो सब बहुत रो रहे थे और बहुत डर भी रहे थे अकेले रहने से।
तो मम्मा आप उन सबको अपने साथ ले आती।
मेरे बेटे, हमारा घोंसला तो बहुत छोटा है और टूटा फूटा सा भी है, बस इसीलिए नहीं लाई मैं उन सबको।
मम्मा पिंकी आंटी का घोंसला तो बना बनाया है, चलो मम्मा हम दोनों वहाँ चलते हैं, तो मम्मा उन्हें डर नहीं लगेगा। मम्मा मैं थोड़ा थोड़ा उड़ लूंगा, चलो मम्मा।
मेरी जान, मेरा बेटा तू कितना समझदार है, ये बात मेरे दिमाग में तो आई नहीं। चलो फिर हम दोनों वहीं चलते हैं।
वहीं दूसरी तरफ वो बच्चे तो जोर जोर से रो रहे थे और अपनी मम्मा को याद कर रहे थे। पूरे जंगल में उनकी रोने की आवाजें गूंज रही थी, लेकिन कोई भी उनकी मदद करने के लिए उनके पास नहीं आ रहा था।
मम्मा, हमारी मम्मा आप कहाँ हो? जल्दी से हमारे पास आ जाओ। मम्मा हमें आपकी बहुत याद आ रही है, मम्मा आप वापस आ जाओ।
वो ऐसे बैठी रो रही थी और मम्मा को याद कर रही थी कि तभी रानू अपने बेटे के साथ वहां आ जाती है। तब गुड़िया उनसे कहती है,
रानू आंटी, रानू आंटी आप आ गई। रानू आंटी प्लीज अब आप हमें छोड़कर मत जाना, हमें बहुत डर लग रहा था। प्लीज अब आप हमें छोड़कर मत जाना। गुड़िया बेटी तुम चिंता ना करो, मैं तुम्हें छोड़कर अब कहीं नहीं जाऊंगी और मैं तुम्हारे पास यहीं रहूंगी। तुम सबको कभी अकेला नहीं छोड़ूंगी। ये तुम्हारा बड़ा भाई है, ये भी अब यहीं रहेगा।
फिर रात गहरी हो जाती है और रानू उन बच्चों के साथ वहीं सो जाती है। अगली सुबह कबूतर कहता है,
ये रानू ना जाने कहाँ चली गई। मैंने इससे कहा भी था कि सुबह मुंह अंधेरी भोजन लेने जाएंगे, लेकिन पता नहीं ये कहाँ निकल गई। मैं इसे पिंकी के घर देखता हूँ।
फिर कबूतर रानू को अपने घोंसले में ना देखकर पिंकी चिड़िया के घोंसले की तरफ देखने आता है तो वो वहां आकर उससे कहता है,
रानू चलो जल्दी चलो, समय निकला जा रहा है। रानू तुम यहाँ पिंकी के घोंसले में क्या कर रही हो अपने घोंसले को छोड़कर?
वो कबूतर भैया, ये बच्चे रात को बहुत डर रहे थे, इसलिए मैं रात को इनके पास आकर सो गई।
रानू, तो क्या तुम अब इस घोंसले में इन बच्चों के साथ यहीं पर रहोगी?
हाँ कबूतर भैया, अब मैं इन बच्चों के साथ यहीं पर रहूंगी और मैंने सोच लिया है कि अब मैं इन बच्चों को पालूंगी और मैं ही बड़ा करूंगी और इनका खूब ध्यान रखूंगी, बिल्कुल अपने बेटे की तरह।
देख लो ranochidiya, बड़ी जिम्मेदारी है ये। सात सात बच्चे हैं और एक तुम्हारा आठ हो गए।
तो क्या हुआ कबूतर भैया, मैं कर लूंगी। वैसे भी ये एक चिड़िया के ही तो बच्चे हैं, मैं भी तो एक चिड़िया हूँ, तो ये भी मेरे बच्चों की तरह ही हैं।
रानू चलो तो फिर आज भोजन की खोज में दूर जाना है, इसलिए जल्दी चलो, देरी मत करो।
मानू बेटे, तुम इन बच्चों का अच्छे से ध्यान रखना और अपना भी। मैं भोजन की खोज में जा रही हूँ।
ये कहकर चिड़िया और तोता दोनों भोजन की खोज में चले जाते हैं। तब रानू का बेटा उन बच्चों से कहता है,
सुनो बच्चों, आज से मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ और तुम सबकी मम्मा भी मेरी ही मम्मा है। तुम उन्हें मम्मा कहकर बुलाना और तुम उनके सगे बच्चों की तरह ही हो। गुड़िया, ये बताओ क्या तुम सबको उड़ना आता है?
मानू भाई, हम सबको उड़ना नहीं आता, हम तो कभी उड़े भी नहीं हैं, तो हमें उड़ना कैसे आएगा?
मुझे भी ज्यादा अच्छे से उड़ना तो नहीं आता है, लेकिन मैं आप सबको उड़ना सिखाऊंगा। देखो, पहले तो ऐसे पंख करते हैं और फिर लंबी सी सांस लेते हैं।
सुनिए कालू जी, पिंकी तो मर गई है। मैं तो सोच रही थी कि अब पिंकी मर गई है तो कुछ दिनों में उसके बच्चे भी मर जाएंगे, फिर मैं उसका घोंसला संभालूंगी और मैं उसमें रहूंगी। लेकिन रात से वो ranochidiya उनके घोंसले में आकर रहने लगी है।
गोरी, बुरा तो मैं भी हूँ, लेकिन मैंने अच्छे काम तो कभी नहीं किए, पर इतनी गंदी सोच भी नहीं है मेरी जितनी गंदी सोच तुम्हारी है। शायद ही इस जंगल में किसी की भी नहीं होगी।
क्यों, मैंने क्या तुम्हें गोली मार दी है? और वैसे भी मैंने बात तुम्हारी नहीं की है, वो तो दूसरी जात के पक्षी की की है। तुम्हें इतना बुरा क्यों लग रहा है?
लेकिन वो कालू कौवा तो गोरी कौवी की बात का कोई भी जवाब दिए बिना ही वहां से चला जाता है। तब गोरी कहती है,
इस काले कौवे को तो बड़ी चिंता है इस पूरे जंगल की, खुद अपना घोंसला तो बना नहीं सकता, मुझे भाषण दे रहा है। जब भीगेगा बारिश के मौसम में तब इसे पता चलेगा। ठीक है, फिर मैं भी नहीं बनाती हूँ, मैं भी जंगल में घूम लेती हूँ।
देखो, पहले लंबी सांस लेना, फिर ऐसे छलांग लगाना।
ये कहकर जैसे ही मानू छलांग लगाता है वो तो नीचे गिर जाता है। तब वो बच्चे बहुत हंसते हैं।
दोस्तों ये थी आज की कहानी। और हाँ दोस्तों, इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी अपनी ज़िंदगी में आलस नहीं करना चाहिए और अपने सारे काम समय से करने चाहिए। और हाँ दोस्तों, आज का सवाल ये है कि कालू कौवे को चिड़िया ने घर से बाहर क्यों निकाला था? अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को कर दो लाइक। और हाँ दोस्तों, घंटी बजाना ना भूलना ताकि नई वीडियो आपके फ़ोन की स्क्रीन पर हो। मिलती हूँ मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।